नमस्कार दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे GEOGRAPHY का एक lesson Important Lakes of India। ठीक है, वैसे तो बहुत सारी लेक्स हैं बट जो इम्पोर्टेंट रहेगी और स्टेट के हिसाब से उसको हम आज बहुत अच्छे से डिस्कस करने वाले हैं। होप आपको वीडियो जो है वो अच्छी लगेगी। ओके, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो लेक के बारे में आपको मैं बताता हूँ, जिसको आप बोलते हो झील। ठीक है, कई प्रकार की होती हैं, कितने प्रकार की होती हैं वो भी हम इसमें आगे डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करते हैं। झील होता क्या है? यहाँ पे आप देखोगे low lying area of earth surface where water accumulates from various sources. एक ऐसा स्थान जहाँ पे जो है पानी इकट्ठा हो जाता है, वो चाहे किसी भी सोर्स से हो, ओके, नदी से हो, वर्षा से हो, ठीक है, किसी भी तरीके से अगर पानी इकट्ठा होता है उसको आप क्या है एक झील बोल सकते हो। ठीक है, लो लेइंग एरिया ना, मतलब एक धरती से जो है वो एक नीचे का इलाका होता है ये। ठीक है, इसको हम क्या बोलते हैं, झील बोलते हैं। आप यहाँ पे देख भी सकते हो ना, यहाँ पे ये क्या है जी, ये जो है वो साइड में उठी हुई जगह है और ये क्या है जो झील है ये थोड़ी ही नीचे है, है ना। तो यहाँ पे क्या है साइडों से आकर के वो पानी इकट्ठा हो गया और इसको हम क्या बोलते हैं, झील इसको हम बोलते हैं। ठीक है, अब हम बात करते हैं इसकी क्लासिफिकेशन की कि इसको जो है वो किन कैटेगरी में जो है क्लासीफाई किया गया है, बांटा गया है। ठीक है, मेनली अगर मैं बात करता हूँ आपको पाँच छः कैटेगरी, छः कैटेगरी इसकी जो है वो मिलेंगी। सिक्स कैटेगरी में जो है वो लेक्स को डिवाइड किया गया है। फ्रेश वाटर लेक पता होगा, fresh water lake, salt water lake नमकीन वाली, नेचुरल जो अपने आप ही खुद बन गई हो, रिवर ने बनाई हो या और किसी तरीके से, उसको नेचुरल बोल रहे हैं। ऑक्सबो लेक, ऑक्सबो आपको इम्पोर्टेंट होना चाहिए, ऑक्सबो किसको बोलते हैं। अब देखो जैसे कि ये एक रिवर है, ओके, ये गई है। अब जो ये इतने सारे मोड़ हैं, इतने बड़े बड़े, कई बार इनको क्या करती है, इनको इन इस मोड़ पे ना जा करके रिवर क्या करती है, उस मोड़ को छोड़ देती है, डायरेक्ट सीधी निकल जाती है। जैसे कि अब रिवर आ रही थी यहाँ से और यहाँ जाने के बजाय रिवर डायरेक्ट यहाँ पे चली गई, हो गई अब यहाँ से, तो ये क्या बन गई जी, ये बन गई झील। क्या बन गई ये, झील बन गई, लेक बन गई। इसको हम क्या बोलेंगे, ऑक्सबो लेक, मिएंड्रिंग रिवर, मिएंड्रिंग इसको बोलते हैं ऐसे। तो अगर ये कोई भी एरिया सपोज यहाँ से ऐसे कट हो गया तो ये क्या बन जाएगी, झील बन जाएगी। ठीक है, आर्टिफिशियल लेक, आर्टिफिशियल क्या होगी, जो खुद से बनाई गई हो, है ना। क्रेटर लेक वोल्केनो इरप्शन से जो है, कई बार क्या है जब लावा बाहर निकलता है उससे क्या होता है कि वहाँ पे ज़मीन का बहुत सारा हिस्सा जो है वो धंस जाता है, नीचे चला जाता है और वहाँ पे फिर पानी इकट्ठा होता है और इसको हम क्या बोलते हैं, क्रेटर लेक उसको हम बोलते हैं। ओके, अब हम स्टार्ट करते हैं जी आज का टॉपिक। तो कुछ लेक के बारे में फैक्ट हैं, इनके ऊपर डायरेक्ट क्वेश्चन आए हुए हैं। मोस्टली जो क्वेश्चन है वो डायरेक्ट आएँगे कि ये आपको जो है वो लेक दी है और ये बताओ कि ये किस स्टेट में है, या फिर उससे जुड़ा हुआ कुछ स्पेसिफिक अगर कोई चीज़ है तो उससे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो स्टार्टिंग में हम इम्पोर्टेंट फैक्ट ही पढ़ते हैं, जैसे वूलर लेक। वूलर लेक क्या है? एक बिगेस्ट फ्रेश वाटर लेक है इन एशिया। अगर एशिया में सबसे बड़ी फ्रेश पानी की झील है, ठीक है, मीठे पानी की झील है वूलर लेक, जो कहाँ पे है? jammu & Kashmir में है, ठीक है। तो ये क्या है? पूरे एशिया में है, इसका मतलब ये इंडिया में भी सबसे बड़ी झील है, ठीक है। उसके बाद है largest fresh water lake in north east India. North east India की अगर मैं बात करता हूँ, असम साइड है ना, मणिपुर साइड, उस साइड अगर मैं बात करता हूँ तो सबसे बड़ी फ्रेश वाटर लेक कौन सी है? लोकतक लेक है मणिपुर में, इम्पोर्टेंट है ये, ठीक है। यहाँ पे एक नेशनल पार्क भी है, वो भी आप जो है वो पढ़ोगे, ठीक है। नेशनल पार्क यहाँ पे कौन सा है मणिपुर में। एक आती है जी फिर चिलिका लेक, चिलिका झील जो है, इसमें दोनों पानी मिलेंगे, फ्रेश वाटर भी और साल्ट वाटर भी। कहाँ पे आएगी ये? उड़ीसा में आएगी ये। लार्जेस्ट सैलाइन वाटर लेक है ये इंडिया की, लार्जेस्ट, सबसे बड़ी, सबसे बड़ी जो है वो खारे पानी की झील है ये, ठीक है। ये क्या है? ये बिल्कुल जो है वो समुद्र के पास है ये, ठीक है, चिलिका लेक। उसके बाद क्या है, एक आती है जी वेम्बनाड लेक, सबसे लंबी एक झील है ये, इसको मैं बाकायदा पिक्चर में भी दिखाऊंगा हर एक को। 96.5 किलोमीटर, लगभग लगभग मैं बोलूँ तो 100 किलोमीटर लंबी ये झील है जी, ठीक। कहाँ पे है? केरला में, इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। उसके बाद है हाईएस्ट लेक, सबसे ऊंची जो झील है वो है चोलामू या फिर सोलामो, है ना। तो इस तरीके से कई जगह इसको सोलामो बोलते हैं, कई जगह चोलामू बोलते हैं, ठीक है। तो है कहाँ पे ये? है ये सिक्किम में, और इसकी ऊंचाई है सत्रह हज़ार चार सौ सतासी फीट। इतनी ऊंचाई पे जा कर के आपको ये लेक मिलेगी। और अगर मैं सेकंड हाईएस्ट की बात करता हूँ, गुरु डोंगमार लेक, नाम कौन सा है जी? गुरु डोंगमार, ये है जी सत्रह हज़ार एक सौ फीट की ऊंचाई पर। अब हम बात करते हैं जी लार्जेस्ट इनलैंड, ये साल्ट टी है जी, साल्ट वाटर लेक। इनलैंड का मतलब क्या है? हमने अभी एक लेक पढ़ी थी जिसका नाम था जी चिलिका लेक, कहाँ पे थी? जो उड़ीसा में थी। वो मैंने आपको बताया वो कहाँ पे थी जी? कोस्ट में थी, मतलब एक साइड उसके धरती है, एक साइड पानी है। ये क्या टोटली इनलैंड है, मतलब चारों तरफ क्या मिलेगी इसकी, जो है वो लैंड ही मिलेगी। ये कहाँ पे है जी? ये है सांभर लेक है राजस्थान में। कौन सी लेक है? सांभर लेक। इनलैंड जो है वो साल्ट वाटर लेक है ये। लार्जेस्ट आर्टिफिशियल लेक कौन सी होगी जो कृत्रिम रूप से बनाई गई है, सबसे बड़ी? ये रिहांद डैम है जी, कहाँ पे है? यूपी और एमपी दोनों के बॉर्डर पे आता है रिहांद डैम। ओके, ये इम्पोर्टेंट है आपके लिए। और ये उसका रिजर्वोयर है, है ना, मतलब उसके डैम के लिए जो पानी रोका जाता है ताकि उसमें फिर आगे हम दे सके डैम को, वहाँ पे ये आर्टिफिशियल लेक है गोविंद बल्लभ पंत सागर लेक। कौन सी है जी? गोविंद बल्लभ पंत सागर लेक, ये इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो हमने ये सभी जो है वो लेक्स के बारे में पढ़ा है। अब लेक्स के बारे में अगर हम पढ़ते हैं तो कई बार हमको क्वेश्चन पूछ सकता है रामसर साइट के बारे में कि रामसर जगह जो है वो क्या है, उसके बारे में अगर पूछता है तो उसके बारे में हमको पता होना चाहिए कि है क्या रामसर, ठीक है। रामसर क्या है? एक कन्वेंशन हुई थी किसके लिए? वेटलैंड को, है ना, वेटलैंड को प्रिजर्व करने के लिए इंटरनेशनली। ये कहाँ पे हुई थी? ये हुई थी जी ईरान में। ईरान में एक जगह है रामसर, जिसकी वजह से इसका नाम क्या आया है? रामसर साइट उसको बोला जाता है, ठीक है। वेटलैंड को कंजर्व करने के लिए। ये कब साइन हुई थी? 1971 में साइन हुई और फोर्स में लागू कब हो गई थी जी? 1975 में लागू हो गई थी। अगर मैं इंडिया में 2022 की बात करता हूँ, कितनी रामसर साइट हैं? 49 क्या है जी? रामसर साइट हैं, ठीक है, ओके। इसको किस तरीके से यूज़ करते हैं रामसर साइट को, किस तरीके से रखते हैं ताकि वहाँ का जो इकोलॉजिकल चेंजेस हैं उसको प्रिजर्व कर सके और रोक सके, ठीक है। वहाँ कई बार ऐसी कुछ प्रजातियाँ पाई जाती हैं जो विलुप्त होने के कगार पे हों, पेड़ पौधों की, जीव जंतुओं की, सभी प्रकार की, ठीक है। तो उनको प्रिजर्व करने के लिए रामसर साइट जो है वो लेकर के आए थे ये कॉन्सेप्ट रामसर साइट का, ठीक है। जैसे कि कियोलादियो नेशनल पार्क है राजस्थान में, लोकतक लेक है मणिपुर में। मैंने इससे पहले आपको एक लेक पढ़ाई थी मणिपुर में और वहीं पे पढ़ाया था एक नेशनल पार्क भी है, वो नेशनल पार्क जो है वो मणिपुर में लोकतक लेक पे ही जो है वो मिलेगा। अब हम बात करते हैं जी हमारी झीलों के बारे में। वो हम पढ़ेंगे जी स्टेट के हिसाब से। सबसे पहले स्टेट पढ़ेंगे जी jammu & Kashmir और साथ में पढ़ेंगे जी लद्दाख। ओके, अब jammu & Kashmir की इम्पोर्टेंट जो सबसे इम्पोर्टेंट लेक है, एक तो है जी आपकी वुलर लेक, है ना, एक तो ये लिखा है जी वुलर लेक, वुलर लेक। दूसरी इम्पोर्टेंट हो जाती है जी डल लेक। ये दो तो आप बिल्कुल अच्छे से याद रखोगे, दो तीन और हैं उसको भी आप याद रखोगे कौन कौन सी है वो। देखो जी, श्रीनगर की Srinagar Dal lake declared protected wetland, Dal lake को वेटलैंड, प्रोटेक्टेड वेटलैंड जो है वो घोषित किया गया है। वूलर लेक को रामसर साइट घोषित किया गया है। कहाँ पे है? झेलम रिवर पे है। इम्पोर्टेंट चीज़ है ये, क्वेश्चन इम्पोर्टेंट है। एक है जी अंचार लेक, अंचार लेक है। अच्छा, एक आएगा जी नाग के बारे में। नाग से रिलेटेड जो आएगी वो समझ लेना कहाँ पे आएंगी जी, वो आएंगी jammu & Kashmir में। एक मनसबल लेक है। दो लेक मैंने अलग से पढ़ाई है, एक तो आपको बोला है स्टार्टिंग में ही अंचार लेक, और एक बोला है मैंने आपको मनसबल लेक। ये दो आप अलग से पढ़ो, दूसरी तो मैं याद करा दूंगा। बेरी नाग, नाग आ गया, शेषनाग नाग आ गया, नागिन नाग आ गया। ये कहाँ पे आपको मिलेंगी? jammu & Kashmir में मिलेंगी। और एक आएगा यहाँ पे नाम जिसमें सर आएगा लिखा हुआ, जैसे विसनसर, मानसर, गड़सर लेक, ये सारी की सारी कहाँ पे हैं? jammu & Kashmir में है। इम्पोर्टेंट चीज़ ये है, जो गड़सर झील है उसको लेक ऑफ फिशेस भी बोला जाता है, मछलियों की झील भी इसको बोला जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे इम्पोर्टेंट कौन कौन सी हैं? वूलर लेक तो सबको याद होगी कि ये jammu & Kashmir में है, डल लेक सबको याद होगी ये jammu & Kashmir में है। दूसरी मैंने आपको पढ़ाई है अंचार लेक, और एक मैंने पढ़ाई थी मनसबल लेक। ये चार तो हमने ऐसे ही याद करनी है। एक हमने पढ़ा था जी नाग और एक हमने पढ़ा था सर। ये सार, ये सारी की सारी कहाँ पे मिलेंगी आपको? jammu & Kashmir में देखने को मिलेंगी। जैसे बेरीनाग, शेषनाग, नागिन, तीन तो हैं इसकी, और एक है विसनसर, मानसर, गड़सर, तीन है सर की। ओके, तो ये आप जो है वो याद करोगे। अब हमारा रह जाता है जी लद्दाख का रीजन, उसमें आपको सिर्फ दो ही लेक्स जो है वो पढ़नी है। वो कौन कौन सी हैं? एक तो है जी पेंगोंग सो, नाम क्या बोला है इसका? पेंगोंग सो। और एक है जी सो मोरीरी, सो मोरीरी। ये कहाँ पे हैं आपको? ये लद्दाख के रीजन में देखने को मिलेंगी। तो ये इम्पोर्टेंट थी jammu & Kashmir की झीलें। इसके बाद हम पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में उत्तराखंड की, ठीक है, और उसके बाद फिर राजस्थान की। इस तरीके से हम छोटी-छोटी वीडियो बना करके आराम से इस टॉपिक को कवर करेंगे। Thank you.